किताब विपरन की रीततों साचदा मारग पाग शेमा चौथे कांड दा पैला पाग किरिया कर्म अते गुरबानी लेखक सरदार गुरबाक सिंग काड़ा अफगाना अवाज गुर्जन्ट सिंग रूप पुआनी वाहिगुर जी का खालसा वाहिगुर जी की फते असा पिछे पड़िया है कि गरुड पुरान गरंथ केवल लोट नीती दी उबज चू उढ़दा एको पुलंदा है एस विचली किरिया कर्म दी सारी मरजादा केवल ब्रामन दी आमदन दे पक्के साधन बना लेन तो वाद होर कोज नहीं है इस सब को जनू त्याननल पढ़न वाले हर सूजवान मनोख दे मानवेच सुते ही एस सवाल पैदा हुंदा है कि एड़ी तगडी लोट दी फोकट मरजादा वाला एक गरंथ गर्डु पुरान तरमदा आंग बन के लोकां ले मुगती दाता के में बन गया इस पोस्तक दे पहले पाग वेच बड़े विस्थारना लिखिया गया सी के नरोल चूटनू साच बना के पूजा दे तक ते बठा सकन लई ब्रामन दी सबतों वड़ी प्रावती एसी के ए लाग पाग सारे हिंदू कराणियां दा प्रुहत बन चुका सी इस दा गेड़ा सारे हिंदू कराविच नित वाजदा ही रहिंदा सी अते विद्यादा मालक वी केवल ब्रामन ही सी महाचला काते दूररास जोजना बनाओन विच निपोन इस बिपर ने सारी जनता नू अनपड रखके आफ सदीमी पदवी वाड़ा तार्मक गुरु बन बैठा होया सी जीव दे गर विच आउन समेतों अराम्ब होके अंतम किरिया कर्मता क सारे संसकार अथवा शादी गमी दे सारे समागम कारदे प्रोह दी पतरी दे मुथाज बन चुके सान। ठिता, वारा, शगना, अपशगना आदे परमान। कारकार विच बैठा ब्रामण नेत नमे दिन ताजा करी रखदा सी। किसे वी होर तर्मुगरु दी एड़ी असरदार अते करडी पकड आपने चेलियां ते नहीं बन सकी। जिड़ी काम जा भी वाली पकड ब्रामण ने बनाली होई सी। पावे ओप निश्दा आदा ग्यान पुराणा दी कर्मकांडी सिख्यानू रादवी करदा हुएगा पर ओस सिख्यानू गिंती दे विद्वानातों छोट और कोई आज भी नहीं जान दा। परमायन, महापार्त, पागवत पुराण, गर्ड पुराण, शिव पुराण, मन मून या कथा कहाणियां दे चूट विच लपेटे ग्यान दा डूंगा असर पार्त दी सारी जनता ने दिलों कबूल करले असी। पार्त विच हिंदुआं दे जिन्ने मी तीर थान लगपग सारे दे सारे पुराण क इते आसनल जुड़े होय हन। सेख तर्म विच आउन वाले सारे ओही हिंदु साना जिना दे मना विच पुराण क कथावा दा अते एना विच लिखी मर जादा दा बड़ा डूंगा असर सी। किरिया कर्मनाल जुड़े जाम मार्ग अते नरकां सवरकां आदी किसे अडरी होंदुनु मनना गुर्मत ने खंडन कीता है। पर लोकां दे मना विच हजारां सालां तों बने पुराणे विश्वास्यानु खंडन करना सोखा काम नहीं सी। इस कथन का आर्जनु नेपरे चालन लई सादगुरां दा टांग बड़ा मिठा आते नियारा है। गरड पुराण विच ले चूठ बुरुद। सपष्ट शब्दां विच कुछ कह के ब्रामन लखारी दा देल दखोना मिठ बोलडे सादगुर जीनु मनजूर नहीं सी। पर गरड पुराण विच लिखे नरकी दुखां दा अते पितर लोग जान दे 360 दिना विच मुकन वाले दुख दाई को पहने रे अते सक्त गर्मी तो मिल दे कथत तसीहां दे बने पैनुवी लोकां दे मना विचों दूर करना सी। सादगुरां दा उपदेश है के जेडा मनुख जीवन विच प्रबु दी जातों कदे अवेसला नहीं उंदा करां दे कामकाज करदयां वी पर मातमा दा नाम कदे नहीं विसार दा ओस उन जीदा फरमान है जै मात पिता सुत मीत ना पाई मन उहा नाम तेरे सांग सहाई जै महा पियान दूत जम दले तै केवल नाम सांग तेरे चले जै मुशकल हुवे अत पारी हरको नाम खिनमाहें उधारी अनक पुना चर्न करत नहीं तरे हरको नाम कोट पाप पर हरे गुर्मक नाम जपो मन मेरे नानक पावो सूख कनेरे पन्ना दो सो चाउट अर्थ ए पाई ब्रामन दे पाई डरांदी कोई कीमत नहीं रह जांदी जेतु प्रबुदा सिमर्न कदे ना विसारें क्योंके तैनु परोसा बन जाना है कि जिते तेरे कोड तेरे माता पिता उत्तर मित्तर कोई वे नहीं होना ओथे प्रबुदा नाम तेरा सहाई बन जणा है पाव प्रबुनु सदा आंग संग समझ देयां सुआस सुआस प्रबुदा नाम मान विच टकाई रखके सदा पले कम कर देयां प्रबुदे पाने विच जिंदगी गुजारन वाले मनुखनु अजहे फ वो सब कुछ फोकट है प्रबुदा नाम अजहे कथत प्यानक जमा आदा डर नास कर देंदा है प्रबुदा नाम ही केवल मातर अजहा सजन है जो सदा नाल निवदा है इस गलनु कदेनी पूलना चाईदा के प्रबुदा नाम बड़ी तों बड़ी आउकरतों बचा ये पाई ब्रामन ने कई तरां दे पोन कर्म करने मिथे होए हन। पर प्रबुदा से मन करोडां पाव नाश कर देंदा है। पुस्तक दे पाई बिचार हो चुकी है के गुर्मत बिच देवी देवतियां दी अड्री होँदुनू मनन दी कोई था नहीं है। इसे तरां ही तर्मराज, चितरगुप्त, जमदूद, नर्क, सुर्क, आदी, अंड्री होँदुनू मी गुर्बाणी ने नहीं मन्या होया। इस सब कुछ बारे विस्थार विचार अगले आँ पत्रियां ते कीती गई है। इसलिए हेट लिखी सुख्मनी सैब जी दी पौडी विचले मारग अते अंद गुबाराज शवदां तों, गर्डु पराण विचले कथत जाम मारग अते पितर लोग दे मारग विचले कथत दोख नहीं समझने। जें पैंडे महा अंद गुबारा, हर का नाम संग उजियारा, जहां पंथ तेरा को ना सियानू, हर का नाम तेहनाल पछानू, जह महा पयान तफ्त बहुकाम, तेहर के नाम की तुम उपर शाम, जहां त्रिखा मान तुझ आकर्खे, तेनानक हर हर अमृत बर्खे। पन्ना जिन्दगी रूपी जिस पैंडे दे को नहीं गिने जा सकते, पता नहीं इस पैंडे ने कादमोक जाना है, के जहां ये पैंडा और किन्ना बाकी है, ओथे प्रबूदा नाम ही जीव को रास पुंजी है, कथत जम मारग वाले पासे सोच नहीं ले जानी, जिस जिन्दगी जिन्दगी जीव आश्च नहीं जिस पैंड़ी जीव को राषे तेन उपरा विच विकारा दा बड़ा को पहनी रा है, ओथे प्रबूदा नाम रस्ता विक विखाओंली जीव दे नाल चनन है, जेस रस्ते विच है जीव तेराあसली महरम ओर कोई नहीं है, ओथे प्रबू दी तरे तैनों सदा खेच पाउंदी है उत्य हे नानक प्रबू दे नाम दी बर्खाउंदी है जो तप्ष नू बजा देंदी है ब्रामन वाले कथ तरस्ते वेच ते लखां सूर्जां दी गर्मी दा डर पाया हुया है सद्गुर जी ओ तप्ष विकारां दी कह रहे हन इस जिंदगी रूपी रात नू चानने विच बदल के प्रबू नाड अपेद होंदी जेडी जाज सद्गुर जी सिखा रहे हन ओस्तों उखेड के डेरावादी सोच सानू असमानी बने ब्रह्मनी माया जाल विच लेवर दी है असा सद्गुरां दे असल पावनू समझना है सिरी गुरु गर्ण सैब जी दी सारी बाणी दे सिदांत दे अनकूल ही अपनी सोच विचारनू केंदरत रखना है अते ब्रह्मनी सोच तों मुक्ती पावनी है गर्ण पुरान विच विश्णू जी ने जिनना तर्म कर्मा तों सद्गदी प्राप्त होन दी गल कीती है पोन दान वाले उनना तर्म कर्मा नों सद्गुरा ने हंकार पैदा करन वाले फुर्मान कीता है हंकार ही अजिहा प्यान करोग है जड़ा प्रब्बु नाडों वेथ बनाई राख के मनुखा देनु विकारां दा गड़ बना के जनम मरंदे लंबे गेड़ विच पादेंदा है जिते जतन कर्त ते डूबे पावसागर नी तार्यो रे कर्म तर्म करते बहु संजम अहंबो दमन जार्यो रे पन्ना तेन सो पेंटी अर्थ ये पाई तार्मक रसमा वर्न आश्रमा दियां अपो अपनिया रसमा करन दे फरज अते हो और कई किसम दे तार्मक प्रण करन नाड हौमे मनोख दे मननू साड़ दिंदी है जेडे जेडे भी मनोख अजहे जत्र कर दे हन हो सारे संसार सुमंदर विच डोब जान दे हन ए रस्मा संसार सुमंदर तो पार नी लंगा उंदिया संसार दे विकारां तो बचा नी साग दिया दान पुन बारे गुर्मत से दान दी बड़ी लम्मियते खुली विचार पुस्तक दे दूजे पाग विच किती जा चुकी है तार्मक आगवानु दान देन जाराब अथवा इश्टनु परसान करन लई दान दी रसम लुटेरे तर्म आगवान दी चलाई निरी लोट चौंग है प्रभुनु देवते अथवा इश्टनु खुश करके कोई अदे आत्मक जा माएक लाब लह सकन दी लालसा नार जांके से मिर्तक दी कलियान दी इच्छे अनार के से तार्मक आगवनु जांके से मंगते नु दिता दान अजहा कनोना अपराद है जो समाज ली नसूर से दोन वाले मंगते पैदा करदा है अजहा दानी समाई दे सोख चैनते तान दालती बरबादी करन वाले अपरादी पैदा करदा है सो आप ही दानी नी बन बेना सगों सदा प्रभू दे दरबार विच एही बेंती करनी है तुम दाते हम सदा पिखारी दियो जबाग हुए बजगारी दास कबीर तेरी पना समाना पित नजीक राक रहमाना पना ग्यारां सो अकाट किताब विपर्ण की रीत तो साच दा मार्ग पाग शेमा चौथे कांट दा पहला पाग लेख कसरदार गुर्बग सिंग काडा फगाना अवाज गुर्जंट सिंग रूप वारी वाहिगुर जी का खालसा वाहिगुर जी की फते